अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to U4Universe, Saifullah here again and welcome to your first video on Kotlin coroutines। और आज की इस वीडियो से हम एक न्यू टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं जो कि है kotlin coroutines। इस पूरी प्लेलिस्ट के अंदर हम बिल्कुल ज़ीरो और बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक kotlin coroutines को सीखेंगे और मैं कोशिश करूँगा कि एक प्रैक्टिकल और रियल वर्ल्ड सिनेरियोज़ को, रियल वर्ल्ड एग्जांपल्स को यूज़ करते हुए जितने भी kotlin coroutine के कॉन्सेप्ट्स हैं उनको आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँ, ताकि एक तो आप लोग kotlin coroutines को भी सीख जाएँ, दूसरे नंबर पर आपको ये भी पता चले कि बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या हैं इंडस्ट्री के अंदर जो kotlin coroutines को यूज़ करने की हैं, या फिर अगर रियल वर्ल्ड कोई प्रॉब्लम आपके पास आती है तो उसको सॉल्व करने के लिए आपने kotlin coroutines को कैसे यूज़ करना है या फिर जनरली क्यों यूज़ करना है। तो आज की जो वीडियो है इसमें तो मेन हम देखेंगे इंट्रोडक्शन टू kotlin coroutines और फिर हम देखेंगे कि एंड्रॉयड के अंदर हम इनको क्यों यूज़ करते हैं। और मैं काफ़ी डिफरेंट प्रैक्टिकल एग्जांपल्स को भी यूज़ करूँगा इस वीडियो के अंदर ताकि आप लोगों को जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है coroutines की वो क्लियर हो जाए। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि जो वर्ड है coroutine, इससे क्या मुराद है, क्योंकि जो coroutine है ये kotlin या एंड्रॉयड के साथ कोई नई चीज़ या इसके साथ एसोसिएटेड नहीं है, ये एक जनरल प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट है। तो पहले देख लेते हैं कि coroutine से क्या मुराद है। तो जो coroutine का वर्ड है ये इटसेल्फ बेसिकली दो सेपरेट वर्ड से मिलकर बना हुआ है। एक हमारे पास पहले नंबर पे है कोऑपरेटिव और आगे है रूटीन। तो जो मेन चीज़ हमने समझनी है वो होगी रूटीन, क्योंकि जब रूटीन्स आपस में कोऑपरेट करेंगी तो वो हमारे पास coroutines बन जाएंगी। तो कोऑपरेटिव रूटीन मिलके coroutines बनाती हैं। एंड हम श्योर कि आपको पता भी होगा रूटीन्स क्या, और आपने इसको यूज़ तो लाजमी किया होगा, अगर आपको नहीं नाम से पता तो अभी उसको देख लेते हैं। तो अगर सिर्फ डेफिनेशन की बात करें तो routine basically set of instructions होती हैं जो एक सीक्वेंस के अंदर हम एग्जीक्यूट करते हैं और कोई एक स्पेसिफिक टास्क इसने परफॉर्म करना होता है। और ये इतना बेसिक और कॉमन है कि हर जगह के ऊपर हम जो है वो इसको यूज़ करते हैं। और ये जो आपका सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होता है आप इसको कहीं पे भी अपने प्रोग्राम के अंदर कॉल कर सकते हैं और जो भी आपने इसको स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म किया होता है वो हमारे पास एग्जीक्यूट हो जाता है। इसकी एग्जांपल ये है कि अगर आपके पास कोई एक फंक्शन है जिसको आपने टास्क असाइन किया हुआ है कि दो पैरामीटर आप पास करते हैं वो उनको सम करके प्रिंट करवाता है, तो वो हमारे पास रूटीन होगी। और प्रोग्रामिंग के अंदर एक जो जनरल नॉर्मल फंक्शन होता है वही बेसिकली रूटीन होती है। डिफरेंट लैंग्वेजेस के अंदर इसको डिफरेंट नाम के साथ रेफर किया जाता है, कहीं पे सब रूटीन बोला जाता है, प्रोसीजर्स बोला जाता है, फंक्शंस हो गए, मेथड्स हो गए, डिफरेंट नेम्स है। फॉर एग्जांपल kotlin के अंदर हम इसको फंक्शंस कहते हैं, जावा के अंदर हम इनको मेथड्स कहते हैं, लेकिन मेन इनका काम यही है जो नॉर्मल हमारे पास फंक्शन या मेथड्स होते हैं वो बेसिकली एक रूटीन होती है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके रिलेटेड वो ये है कि जो रूटीन्स होती हैं या जो फंक्शंस होते हैं वो नॉन कोऑपरेटिव होते हैं, वो आपस में कोऑपरेट नहीं करते। इससे क्या मुराद है, इसको अभी थोड़ी देर तक प्रैक्टिकली भी एग्जांपल के थ्रू भी देख लेंगे इंटेलिजे आइडिया के अंदर। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ कि सपोज कर लें हमारे पास दो फंक्शंस हैं, फंक्शन ए और फंक्शन बी, और फंक्शन ए कॉल करता है फंक्शन बी को। तो जब तक फंक्शन बी की एग्जीक्यूशन कंप्लीट नहीं होगी ना, कंट्रोल फंक्शन बी से रिटर्न नहीं होगा, फंक्शन बी के पास ही रहेगा। फंक्शन बी एक सेकंड लगाता है, दो सेकंड लगाता है, दस सेकंड लगाता है या एक मिनट लगाता है, इट डजेंट मैटर। जब तक फंक्शन बी की एग्जीक्यूशन कंप्लीट नहीं होगी, कंट्रोल जो कॉलिंग फंक्शन है फंक्शन बी का, हमारे केस के अंदर फंक्शन ए ने चूंकि कॉल किया है फंक्शन बी को, तो फंक्शन बी से कंट्रोल रिटर्न होना है फंक्शन ए के ऊपर। तो जब तक फंक्शन बी अपनी एग्जीक्यूशन कंप्लीट नहीं करेगा, कंट्रोल इसी के पास रहेगा जब फंक्शन बी कंप्लीट अपनी एग्जीक्यूशन कर लेगा फिर वापस कंट्रोल जाएगा फंक्शन ए के पास। तो इंटेलिजे आइडिया के अंदर इसकी एक प्रैक्टिकली एग्जांपल भी देख लेते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे एक ब्लैंक इंटेलिजे आइडिया प्रोजेक्ट है, kotlin का प्रोजेक्ट है, तो आप इसको कुछ कुछ इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। फाइल के ऊपर जाएँ, यहाँ पे न्यू और यहाँ पे प्रोजेक्ट के ऊपर जाएँ और यहाँ से आप ग्रेडल सेलेक्ट करें और यहाँ से जावा नहीं बल्कि आप kotlin JVM सेलेक्ट करेंगे और मेक श्योर कर लें कि kotlin JVM के अलावा कोई और ऑप्शन जो है वो सिलेक्टेड ना हो। नेक्स्ट करें और यहाँ पे प्रोजेक्ट नेम दें और इसको फिनिश कर दें, तो आपका जो प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आपके पास जब प्रोजेक्ट विंडो आएगी तो आप अपने इस kotlin के फोल्डर के अंदर मेन डॉट के टी या कोई भी नेम दें और अपनी kotlin की जो फाइल है वो क्रिएट कर लें और मेन फंक्शन क्रिएट करें। तो इससे पहले कि मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल समझाऊँ, मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ कि अगर आप बिल्ड डॉट ग्रेडल फाइल के अंदर जाएंगे तो मैंने यहाँ पे एक एक्स्ट्रा डिपेंडेंसी ऐड की हुई है जो कि इस वीडियो में आगे वाली एग्जांपल्स के अंदर मैं यूज़ करूँगा। तो मेक श्योर कर लें कि आप इस वीडियो को पॉज करके ये वाली जो डिपेंडेंसी है इसको अपने प्रोजेक्ट के अंदर ऐड कर लें ताकि आगे आने वाली एग्जांपल्स में आपको प्रॉब्लम ना हो। तो अब हमने ये करना है कि हम बेसिकली दो रूटीन्स को क्रिएट करेंगे और उनको यहाँ पे कॉल करेंगे और उनकी एग्जीक्यूशन देखेंगे कि वो नॉन कोऑपरेटिव कैसे होती हैं। तो चूँकि हमने पीछे देखा कि रूटीन्स नॉर्मल फंक्शंस होते हैं तो मैं फंक्शन क्रिएट कर लूँगा, routine वन इसको कह दूँगा और यहाँ पे पहले नंबर पे प्रिंट लाइन को मैं यूज़ कर लेता हूँ। routine वन is started, इसी को डुप्लीकेट कर लूँगा और यहाँ पे दरमियान में मैं यूज़ कर लूँगा थ्रेड डॉट स्लीप और सपोज करें थ्री सेकंड का मैं डिले ले लूँगा। ये इसलिए कि हम अज्यूम करेंगे कि हमारी जो routine है वो कुछ काम कर रही है और यहाँ पे आएगा इज़ कंप्लीट। तो अब इसी को मैं जो है वो कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगी routine टू, तो यहाँ पे भी हम कह देंगे routine टू इज़ स्टार्टेड और routine टू इज़ कंप्लीट. तो अब जो routine टू है इसके केस के अंदर हम जो डिले करेंगे ना वो सपोज करें दो सेकंड का कर लेते हैं। तो हमने दो जो रूटीन्स हैं वो क्रिएट कर ली हुई हैं। सिंपल हमारी routine पहले जब स्टार्ट होगी तो प्रिंट करेगी, फिर हमारे पास तीन सेकंड का डिले है, फिर यहाँ पे अगेन प्रिंट स्टेटमेंट होगी। routine टू भी पहले अपनी स्टार्टिंग जो इसकी प्रिंट स्टेटमेंट है वो प्रिंट करेगी, दो सेकंड का डिले होगा, फिर दोबारा ये जो है वो एंडिंग स्टेटमेंट प्रिंट करेगी। तो मैं मेन फंक्शन के अंदर जाता हूँ और यहाँ पे कॉल कर लेते हैं routine वन को और उसके बाद हम कॉल कर लेते हैं routine टू को। तो अब अगर मैं इस मेन फंक्शन के पीछे जो प्ले का बटन है इसको क्लिक करूं और रन कर मेन के टी के ऊपर क्लिक करूंगा तो मेन फंक्शन एग्जीक्यूट होगा। और अब आपने गौर से जो यहाँ पे हमारी एग्जीक्यूशन है ना उसको देखना है। आपने देखा हमारे पास प्रिंट हुआ सबसे पहले routine वन is started, उसके बाद हमारे पास तीन सेकंड का डिले था, फिर आया routine वन इज़ कंप्लीट, फिर हमारे पास routine टू को कॉल किया गया, routine टू इज़ स्टार्टेड, फिर हमारे पास दो सेकंड का जो हमने यहाँ पे डिले दिया हुआ है थ्रेड हमारा जो है वो पॉज हुआ और फिर हमारे पास दोबारा आया routine टू इज़ कंप्लीट. तो ये हमारे पास नॉर्मल रूटीन्स या नॉर्मल जो फंक्शंस हैं वो कुछ इस तरीके से काम करते हैं। लेकिन अब मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि नॉन कोऑपरेटिव ये किस तरीके से हैं। तो अब कुछ आपने समझना गौर से, क्योंकि अगर आप सिर्फ ये लाइन समझ जाएंगे ना कि रूटीन्स या फंक्शन जो है वो आपस में नॉन कोऑपरेटिव होते हैं और ये ये समझ जाते हैं कि ये कैसे नॉन कोऑपरेटिव होते हैं, तो आप coroutines को जनरली अंडरस्टैंड कर लेंगे। जो मेन कॉन्सेप्ट है ना coroutines का वो आपको समझ आ जाएगा। तो ये अब कुछ इस तरीके से है कि हमारे पास जो हमारा कॉलिंग फंक्शन है वो तो हमारा मेन फंक्शन है। तो मेन फंक्शन ने सबसे पहले कॉल किया है routine वन को और जैसे routine वन को उसने कॉल किया तो पहले नंबर पे routine वन ने अपनी ये वाली लाइन जो है वो एग्जीक्यूट की, routine वन इज़ स्टार्टेड, ये प्रिंट होगी। फिर हमारे पास तीन सेकंड के लिए जो हमारा थ्रेड था वो रुक गया, ब्लॉक हो गया, तो तीन सेकंड का डिले आया। फिर दोबारा हमारे पास routine वन इज़ कंप्लीट जो है वो, वो यहाँ पे प्रिंट हुआ और जैसे ये हमारे पास लाइन प्रिंट हुई तो routine वन कंप्लीट होगी। routine वन ने जब जब अपनी एग्जीक्यूशन कंप्लीट की है उसके बाद उसने कंट्रोल दोबारा रिटर्न किया है जो मेन फंक्शन है उसको। तो जैसे ही कंट्रोल दोबारा मेन फंक्शन के पास गया तो उसने नेक्स्ट लाइन अपनी एग्जीक्यूट की जो कि बेसिकली routine टू को उसने कॉल किया। तो जिस तरीके से routine वन एग्जीक्यूट हुई सेम वे routine टू जब मेन फंक्शन ने इसको कॉल किया तो routine वन ने पहले अपनी स्टार्टिंग लाइन जो है वो स्टेटमेंट प्रिंट की, फिर दो सेकंड के लिए इसने पॉज किया, फिर दोबारा इसने जो अपनी एंडिंग स्टेटमेंट है वो प्रिंट की। तो ये हमारे पास जो है वो इस तरीके से routines काम करती हैं कि जहाँ पे routine वन को जब मेन फंक्शन ने कॉल किया ना तो कंट्रोल मेन फंक्शन के पास सिर्फ उसी वक्त जाएगा जब routine वन अपनी एग्जीक्यूशन कंप्लीट कर लेगी। हमारे केस के अंदर तो तकरीबन तीन सेकंड का जो टाइम है वो हमारी routine वन ले रही है, लेकिन अगर ये तीन मिनट भी ले ना, जब तक routine वन कंप्लीट नहीं होगी कंट्रोल routine मेन फंक्शन के पास नहीं जाएगा और ना ही मेन फंक्शन अपनी कोई दूसरी जो लाइन है वो एग्जीक्यूट कर पाएगा, क्योंकि कंट्रोल routine वन से सिर्फ उसी वक्त रिटर्न होगा जब इसकी एग्जीक्यूशन कंप्लीट होगी। सेम चीज़ routine टू के केस के अंदर है, जैसे ही routine टू अपनी लास्ट स्टेटमेंट उसने एग्जीक्यूट की तो उसने यहाँ पे कंट्रोल रिटर्न किया और जो मेन फंक्शन है वो हमारा टर्मिनेट हो गया। आप चाहें तो यहाँ पे मेन स्टार्ट्स और मेन एंड्स की जो स्टेटमेंट्स हैं वो भी प्रिंट प्रिंट कर सकते हैं। अब मैं ये करूँगा कि मैं इसी एग्जाम्पल को कन्वर्ट करूँगा coroutines के ऊपर, ताकि आप लोगों को जो routine और coroutine का डिफरेंस है वो भी समझ आए और जो मेन ये पता चले कि routines हैं वो कैसे कोऑपरेटिव होकर coroutines को coroutines बनती हैं। तो आई नो कि काफ़ी ज़्यादा जो चीज़ें अब मैं यहाँ पे इस एग्जांपल में यूज़ करूँगा कीवर्ड्स वगैरह वो आपको नहीं पता होंगे, उनके बारे में आप परेशान ना हो क्योंकि वो नेक्स्ट वीडियोस के अंदर हमने वन बाय वन देखना है। यहाँ पे मैं उन कीवर्ड्स वगैरह को आपको नहीं समझाऊंगा, सिंपल एग्जाम्पल या ये बताऊँगा कि जो प्रोग्राम है वो कैसे एग्जीक्यूट होगा। तो अपनी इस एग्जाम्पल को हम कन्वर्ट करेंगे coroutine के ऊपर। तो सबसे पहले तो ये जो routine है ये हमारी कन्वर्ट हो जाएगी, इसको हम कह देंगे coroutine वन और routine टू को भी मैं कह दूंगा coroutine टू। तो अब इसको coroutine के अंदर, kotlin coroutine के अंदर कन्वर्ट करने के लिए मैं सस्पेंड कीवर्ड यूज़ करूंगा और थ्रेड डॉट स्लीप की जगह मैं डिले को यूज़ करूंगा। यहाँ पे भी अगेन आ जाएगा सस्पेंड कीवर्ड और थ्रेड डॉट स्लीप की जगह मेरे पास जो डिले का फंक्शन है वो मैं कॉल करूँगा। तो अब सस्पेंड कीवर्ड क्या है, डिले फंक्शन क्या है, यहाँ पे आपको एक सस्पेंशन पॉइंट नजर आ रहा है, ये आइकन, ये सब कुछ क्या है, ये हम नेक्स्ट वीडियोस के अंदर वन बाय वन देखेंगे। और अब यहाँ पे भी आएगा coroutine one is started, coroutine one is complete, coroutine two is started and coroutine two is complete. तो अब इन coroutines को कॉल करने के लिए मैं यहाँ पे coroutine बिल्डर यूज़ करूँगा, रन ब्लॉकिंग, जिसको अगेन हम नेक्स्ट वीडियोस के अंदर डिटेल में देखेंगे। तो अब इस लाइन की भी मुझे ज़रूरत नहीं और इस लाइन की भी मुझे ज़रूरत नहीं। तो अब मैं ये करूँगा, मज़ीद एग्जांपल आप लोगों के लिए सिंपल करने के लिए मैं यहाँ पे प्रिंट लाइन को यूज़ कर लूँगा और यहाँ पे प्रिंट कर दूँगा मेन स्टार्ट्स और इसी को डुप्लीकेट कर दूंगा और यहाँ पे प्रिंट करूँगा मेन एंड्स। तो अब ताकि आप लोगों को पता चले कब मेन फंक्शन स्टार्ट हुआ, कब मेन फंक्शन एंड हुआ। तो जॉइन ऑल का एक फंक्शन है जो coroutines को हम कॉल करने के लिए यूज़ करते हैं, तो एसिंक को यूज़ कर लूँगा coroutine वन को पहले कॉल करेंगे और सेम वे हम जो coroutine टू है उसको कॉल करेंगे। तो अब अगर मैं क्लिक करता हूँ प्ले के बटन के ऊपर और मेन फंक्शन को रन करता हूँ तो अब आपने आउटपुट देखनी है और अगर आप ये आउटपुट समझ जाएंगे तो आपको coroutine जनरल इनका जो कंसेप्ट है वो समझ आ जाएगा। तो आउटपुट हमारी आपको नज़र आ रही है, सबसे पहले प्रिंट हुआ है मेन स्टार्ट्स, फिर हमारे पास प्रिंट हुआ coroutine वन is started, फिर प्रिंट हुआ coroutine टू is started, ये अब इंपॉर्टेंट नोट है। फिर उसके बाद यहाँ पे आया coroutine टू इज कंप्लीट, फिर आया coroutine वन इज कंप्लीट, फिर हमारे पास आ गया मेन एंड्स और मेन फंक्शन एंड हो गया। अब मैं इस आउटपुट को आपको एक्सप्लेन करता हूँ और I am sure बहुत सिंपल एग्जांपल आपको समझ आ जाएगी कि सबसे पहले मेन फंक्शन जो कि हमारा कॉलिंग फंक्शन था कंट्रोल मेन फंक्शन के पास था। मेन फंक्शन ने अपनी पहली लाइन एग्जीक्यूट की मेन स्टार्ट्स, तो ये हमारे पास लाइन प्रिंट हुई। उसके बाद उसने coroutine वन को कॉल किया, जैसे उसने coroutine वन को कॉल किया तो कंट्रोल हमारा आ गया coroutine वन के पास। Coroutine वन ने अपनी पहली लाइन एग्जीक्यूट की, यहाँ पे हमारे पास प्रिंट जो है वो स्टेटमेंट आ गई coroutine वन स्टार्टेड। उसके बाद जब डिले फंक्शन को हमने कॉल किया ना तो हमारी ये वाली जो coroutine है इसके अंदर तीन सेकंड का पास था। जैसे ही डिले फंक्शन को कॉल किया गया और हमारी ये वाली coroutine पॉज हुई ना, उसने कंट्रोल रिटर्न कर दिया मेन फंक्शन को, मेन फंक्शन ने जो coroutine टू है उसको कॉल कर दिया। Coroutine टू जब कॉल की गई तो coroutine टू ने अपनी पहली जो लाइन है ये एग्जीक्यूट की यहाँ पे, और जैसे हमारे पास नेक्स्ट लाइन जो है एग्जीक्यूट की गई coroutine टू की, तो अगेन जिस तरीके से coroutine वन पास हुई तीन सेकंड के लिए, coroutine टू भी पास होगी दो सेकंड के लिए, तो उसने दोबारा कंट्रोल रिटर्न कर दिया मेन फंक्शन को। अब चूंकि coroutine वन है जो इसने तीन सेकंड के लिए पास होना था, तो मेन फंक्शन ने दो सेकंड जब कंप्लीट हुए तो उसने दोबारा कंट्रोल दे दिया coroutine टू को। Coroutine टू ने अपनी लास्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट की, इसलिए यहाँ पे पहले आपको नजर आ रहा है coroutine टू इज कंप्लीट, और फिर दोबारा कंट्रोल गया मेन फंक्शन के पास, मेन फंक्शन ने दोबारा कंट्रोल दिया coroutine वन को। Coroutine वन ने चूँकि चूँकि इस दौरान इसका जो तीन सेकंड का डिले था या पास था वो ख़त्म हो चुका हुआ था, तो coroutine वन ने अपनी लास्ट जो स्टेटमेंट है coroutine वन इज कंप्लीट ये प्रिंट की, और फिर हमारे पास जो अगेन कंट्रोल गया मेन फंक्शन के पास और उसने जो लास्ट स्टेटमेंट है मेन एंड्स वो यहाँ पे प्रिंट कर दी। तो ये हमारे पास बेसिकली नॉर्मल फंक्शंस ही हैं, नॉर्मल रूटीन्स ही हैं, लेकिन आपस में कोऑपरेट कर रही हैं। कैसे कि coroutine वन के अंदर जैसे पॉज आया ना तो उसको पता था तीन सेकंड के लिए मैं मैंने तो कुछ नहीं करना, उसने जो है वो कंट्रोल दे दिया मेन फंक्शन को, मेन फंक्शन ने इस दौरान जो है वो coroutine टू को कॉल कर लिया, उसने अपनी पहली लाइन एग्जीक्यूट कर ली, इसलिए वो यहाँ पे आपको पहले नजर आ रही है एंड एंडिंग स्टेटमेंट से पहले आपको स्टार्टेड स्टेटमेंट नजर आ रही है। फिर जैसे coroutine टू के अंदर डिले आया तो दोबारा coroutine टू चूंकि पॉज होगी तो दोबारा उसने कंट्रोल दे दिया मेन फंक्शन को, और मेन फंक्शन ने थोड़ी देर बाद दोबारा कंट्रोल दिया coroutine टू को क्योंकि उसका डिले खत्म हो चुका हुआ था। अगर आप यहाँ पे डिले कम कर देंगे ना, लाइक वन वन थाउजेंड कर देंगे यानी कि एक सेकंड, और आप दोबारा प्रिंट रन करेंगे इस मेन फंक्शन को, तो I am sure आपको अब समझ आ चुकी होगी कि अब जो आउटपुट है वो थोड़ी सी चेंज होगी। अगेन पहले नंबर पे मेन प्रिंट होगा, फिर हमारे पास coroutine वन कॉल होगी तो coroutine वन जो है वो स्टार्ट की जाएगी। अब जैसे ही एक सेकंड का डिले आया तो दोबारा कंट्रोल मेन फंक्शन के पास किया, उसने coroutine टू को कॉल किया, तो coroutine टू ने अपनी पहली लाइन एग्जीक्यूट की। लेकिन जैसे ही यहाँ पे डिले आया ना, तो दोबारा कंट्रोल गया मेन फंक्शन के पास। अब जैसे ही कंट्रोल मेन फंक्शन के पास गया तो coroutine वन के अंदर डिले इस दफ़ा एक सेकंड का था, तो मेन फंक्शन ने दोबारा कंट्रोल दे दिया coroutine वन को और उसने अपनी ये वाली लाइन एग्जीक्यूट कर ली। इसलिए आपको यहाँ पे अब coroutine वन इज कंप्लीट पहले नजर आ रहा है। जैसे ही coroutine वन इज कंप्लीट ये लाइन एग्जीक्यूट हुई तो coroutine तो वन तो उसकी एग्जीक्यूशन तो कंप्लीट होगी, उसने अगेन कंट्रोल दिया मेन फंक्शन को, मेन फंक्शन ने अगेन कंट्रोल दिया coroutine टू को, तो यहाँ पे लास्ट स्टेटमेंट प्रिंट हुई। coroutine टू जैसे ही कंप्लीट हुई तो उसने दोबारा कंट्रोल रिटर्न किया है मेन फंक्शन को, तो मेन फंक्शन ने यहाँ पे मेन एंड जो है वो प्रिंट कर दिया। तो बेसिकली हमारे पास ये नॉर्मल रूटीन्स ही हैं, जो coroutine है ना, रूटीन्स ही आपस में कोऑपरेट कर रही हैं, बैक एंड फोर्थ कंट्रोल को पास कर रही हैं, तो हमारे पास ये coroutine बन जाती है। और I am sure इस एग्जांपल से आपको इसकी समझ आ चुकी होगी कि रूटीन से क्या मुराद है और coroutine से क्या मुराद है। तो I am sure guys कि आपको समझ आ चुका होगा कि रूटीन क्या होती है और coroutine क्या होती है। सिंपल रूटीन तो हमारे पास फंक्शन होते हैं, जब वो आपस में कोऑपरेट करती हैं, रूटीन्स कोऑपरेट करती हैं, तो वो coroutines बन जाती हैं, जिसको हम नार ना वैसे वर्ड तो कोऑपरेटिव रूटीन है, लेकिन इन शॉर्ट इसको coroutine बोला जाता है। तो नेक्स्ट थोड़ी सी मैं आपको इसकी जो है वो थ्योरी भी बता देता हूँ कि जो एक coroutine होती है, जनरली हम आप इसको इस तरह समझ सकते हैं कि ये एक सस्पेंडेबल कंप्यूटेशन का इंस्टेंस होता है। सस्पेंडेबल कंप्यूटेशन से क्या मुराद है कि एक ऐसी कंप्यूटेशन है, एक ऐसी एग्जीक्यूशन है कि जो एक टाइम के ऊपर किसी एक पॉइंट के ऊपर सस्पेंड कर सकते हैं आप और लेटर ऑन उसको रिज्यूम कर सकते हैं, जो कि एक्चुअली हम यहाँ पे कर रहे हैं। पहली लाइन जैसे हमारे पास एग्जीक्यूट हुई तो इस लाइन की वजह से जो coroutine वन है ना वो पास होगी, जो कंट्रोल है वो चला गया मेन फंक्शन के ऊपर और उसने कंट्रोल दे दिया coroutine टू को। ये लाइन एग्जीक्यूट हुई, दोबारा फिर इस लाइन की वजह से coroutine टू पास होगी, कंट्रोल चला गया मेन फंक्शन को और मेन फंक्शन ने दोबारा कंट्रोल दिया coroutine वन को, तो वो इस लाइन के बाद यहाँ से वो रिज्यूम हो चुकी हुई है। तो ये है कि इनकी जो एक पॉइंट के ऊपर आप इनकी जो एग्जीक्यूशन है उसको स्टॉप कर सकते हैं, लेटर ऑन किसी पॉइंट के ऊपर इनकी एग्जीक्यूशन को आप रिज्यूम कर सकते हैं। तो जो coroutines हैं ये एक दूसरे को कॉल करती हैं, back and forth data pass करती हैं, इसकी वजह से जो coroutines है ये मिल के कोऑपरेटिव मल्टीटास्किंग की मशीनरी जो है उस, उसकी फॉर्म बन जाती है। तो अब कोऑपरेटिव मल्टीटास्किंग और इसकी ज़्यादा टेक्निकल डिटेल में मैं तो नहीं जा रहा, क्योंकि एक तो ये हमारा टॉपिक से बहुत बाहर है, दूसरा नंबर पे इसके लिए आपको ऑपरेटिंग सिस्टम का पता होना चाहिए कि वो इंटरनली कैसे काम करता है, और हमें जनरल coroutines को अंडरस्टैंड करने में, kotlin coroutines को अंडरस्टैंड करने में और एंड्रॉयड के अंदर इनको यूज़ करने में, प्रोडक्शन लेवल के ऊपर भी यूज़ करने, करने के लिए इन चीज़ों को समझने की इतनी ज़रूरत नहीं है। तो हम जो मेन पॉइंट्स होंगे वो मैं कोशिश करूँगा आपको समझा दूँ। तो अब नेक्स्ट ये है कि जो coroutines हैं ये kotlin के अंदर कोई न्यू कंसेप्ट नहीं है, ये काफ़ी दूसरी और पुरानी लैंग्वेजेस के जो एस्टैब्लिश्ड कॉन्सेप्ट्स हैं उनके ऊपर बेस कर रही हैं, और kotlin के अंदर ये वर्जन 1.3 के अंदर जो coroutines हैं वो ऐड की गई हैं। तो अब एंड्रॉयड के पॉइंट ऑफ व्यू से coroutines को देख लेते हैं। पहले तो हमने जनरल coroutines को देखा, तो एंड्रॉयड के पॉइंट ऑफ व्यू से जो coroutine है, एक coroutine एक कंकरेंसी डिज़ाइन पैटर्न है जो कि हम अपना जो एसिंक्रोनस कोड होता है या कंकरेंट प्रोग्राम होता है उसको, उस कोड को लिखने के लिए, उसकी एग्जीक्यूशन को सिंप्लीफाई करने के लिए यूज़ करते हैं। तो इसको मैं बहुत डिटेल में अभी एक्सप्लेन करूंगा कि जो ए कोड होता है उसको लिखना और उसको मैनेज करना है एंड्रॉयड के ऊपर, चूँकि ये बहुत टेक्निकल और इंपॉर्टेंट है एंड्रॉयड के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो जब हम coroutines को यूज़ करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई थी कंकरेंट या एसिंक्रोनस प्रोग्रामिंग इन एंड्रॉयड, तो टॉप राइट के अंदर इन्फो कार्ड के अंदर मैं उसका लिंक आपको दे दूंगा। अगर आपने मेरी वो वाली प्लेलिस्ट देखी होगी तो मज़ीद ज़्यादा आसानी होगी आप लोगों के लिए coroutines को समझने में और यूज़ करने में। और मैं रिकमेंड भी करूँगा कि आप वो प्लेलिस्ट देखें, लेकिन अगर आपने वो नहीं देखी तो डजेंट मैटर, मैं इस वीडियो में भी बेसिक्स एक्सप्लेन कर दूंगा और आगे आने वाली वीडियो में भी काफ़ी बेसिक्स और बेसिक्स को क्लियर करते हुए हम चलेंगे। बहरहाल अगेन अगर आप वो देख लेंगे प्लेलिस्ट तो आप लोगों के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो अब नेक्स्ट देख लेते हैं कि कंकरेंट या एसिंक्रोनस जो प्रोग्रामिंग है वो क्या है, या एंड्रॉयड के अंदर ये क्यों ज़रूरी है। तो नॉर्मल तो आपको पता होगा कि एसिंक्रोनस प्रोग्रामिंग क्या होती है, लेकिन अगेन मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ थोड़ा बेसिक लेवल से कि जो हमारा एक नॉर्मल सीपीयू होता है वो एक टाइम के ऊपर एक इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करता है। और यहाँ पे सीपीयू से मुराद कंप्यूटर सीपीयू भी है और एंड्रॉयड डिवाइस का सीपीयू भी है, लेकिन आप ज़्यादा आसानी से समझने के लिए इसको एंड्रॉयड डिवाइस के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ सकती हैं कि जो सीपीयू होता है वो एक टाइम के ऊपर एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है और जो इंस्ट्रक्शन होती हैं वो एक सीक्वेंस के अंदर जो है वो एग्जीक्यूट होती हैं। तो जो एक ब्लॉक ऑफ सिक्वेंशियल कोड होता है, लाइक पाँच दस जो सीक्वेंस के अंदर इंस्ट्रक्शंस हम अपने सीपीयू को देते हैं एग्जीक्यूट करने के लिए, वो सिंगल ब्लॉक को हम थ्रेड कहते हैं। लेकिन जो मॉडर्न सीपीयूज़ या मॉडर्न एंड्रॉयड डिवाइसेज हैं उनके जो सीपीयूज़ हैं उनके अंदर मल्टीपल कोर्स होते हैं। मल्टीपल कोर्स होने से ये मुराद है कि जो हमारा सीपीयू है वो एक टाइम के ऊपर मल्टीपल चीज़ें परफॉर्म कर सकता है, मल्टीपल स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट कर सकता है। इसका मतलब है कि multiple threads at the same time हमारे पास हमारे सीपीयू इनको एग्जीक्यूट कर सकते हैं या वो सीपीयू के ऊपर रन हो सकते हैं मल्टीपल थ्रेड्स। अब सीपीयू के ऊपर मल्टीपल थ्रेड्स को रन करना क्यों इंपॉर्टेंट है एंड्रॉयड के ऊपर या एंड्रॉयड एप्लीकेशन के लिए, इसको देख लेते हैं। उसकी वजह यह है कि एंड्रॉयड एप्लीकेशन जो होती है ना, इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट एक ही सिंगल थ्रेड होता है और वो थ्रेड कंप्लीटली रिस्पॉन्सिबल होता है यूज़र इंटरफेस को शो करवाने के लिए, रेंडर करने के लिए, अपडेट करने के लिए, जिसको नॉर्मली हम मेन थ्रेड कहते हैं या यूआई थ्रेड भी कहते हैं। ये जो मेन या यूआई थ्रेड होता है इसका एक ही काम होता है कि सिर्फ यूज़र इंटरफेस को मैनेज करना या मेंटेन करना। तो हम मेन थ्रेड को जो लॉन्ग रनिंग ऑपरेशंस होते हैं उनके लिए यूज़ नहीं कर सकते, लाइक डेटाबेस से वैल्यूज़ रीड करना, राइट करना, नेटवर्क ऑपरेशन हो गया, इंटरनेट से कोई डेटा इमेज को डाउनलोड करना, क्योंकि ये ऑपरेशंस काफ़ी ज़्यादा टाइम लेते हैं, हमें नहीं पता होता कितना टाइम ये लेंगे। तो ये लॉन्ग रनिंग ऑपरेशन है, तो मेन थ्रेड जो है वो चूँकि उसने यूज़र इंटरफेस को मैनेज करना होता है तो वो उसके ऊपर हम ये वाले जो ऑपरेशन है वो नहीं कर सकते, इसलिए हमें कंकरेंट या एसिंक्रोनस प्रोग्रामिंग के एंड्रॉयड के अंदर ज़रूरत पड़ती है। इसको मजीद बेसिक एग्जांपल के थ्रू देख लेते हैं। जैसे ही आप किसी भी अपनी एप्लीकेशन आइकन के ऊपर क्लिक करते हैं तो वो एप्लीकेशन मेमोरी के अंदर लोड होगी, और चूँकि एंड्रॉयड एक लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है तो मेमोरी के अंदर एंड्रॉयड हमारे लिए एक लिनक्स प्रोसेस जो है वो क्रिएट करता है। बाय डिफ़ॉल्ट इस प्रोसेस के अंदर एक थ्रेड होता है जो मेन थ्रेड या इसको यूआई थ्रेड हम कहते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट चूंकि ये एक ही थ्रेड है तो इसी एक ही थ्रेड के ऊपर सारी की सारी हमारी एप्लीकेशन के इवेंट्स हैंडल होंगे। लाइक अगर डिवाइस रोटेट करेंगे तो एप्लीकेशन रिक्रिएट होगी, सिस्टम इवेंट्स इसके ऊपर हैंडल होंगे, इनपुट इवेंट्स आप स्क्रॉल करते हैं या टच करते हैं वो इसके ऊपर हैंडल होंगे, application events like notification post हुआ वो भी इसके ऊपर हैंडल होंगे। इसके साथ साथ जो यूआई ड्राइंग है, एनिमेशन शो करवाना, यूज़र इंटरफेस को अपडेट करना, उसको जो स्मूथली शो करवाना, वो सब कुछ मेन थ्रेड ही हमारे पास करता है। तो ये जितने भी काम हैं ये सारे के सारे मेन थ्रेड कर रहा होता है, और इसके साथ साथ जो आपने अपना कोड भी लिखा होता है वो भी मेन थ्रेड के ऊपर ही एग्जीक्यूट होना होता है। लेकिन जो मेन काम होता है या जो मेन एक्चुअली एंड्रॉयड की तरफ से टास्क दिया जाता है ना, या टास्क है मेन थ्रेड का या यूआई थ्रेड का, वो ये है कि इसने हर 16 मिली सेकंड के बाद यूज़र इंटरफेस को ड्रा करना होता है या रीड्रा करना होता है, अपडेट करना होता है, ताकि एक सेकंड के अंदर आपको 60 फ्रेम पर सेकंड स्मूथ जो एनिमेशन है वो मिले। इसीलिए इसको यूआई थ्रेड भी बोला जाता है कि इसने हर 16 मिली सेकंड के बाद यूआई को अपडेट करना होता है। तो इसका मतलब है कि हम मेन थ्रेड को किसी भी ऐसे काम के लिए यूज़ नहीं कर सकते जो 16 मिली सेकंड से ज़्यादा टाइम लेगा, और 16 मिली सेकंड बहुत थोड़ा टाइम है। तो नॉर्मल हमारी एप्लीकेशन तो काफ़ी ज़्यादा, फॉर एग्जांपल आप इंटरनेट से कोई इमेज डाउनलोड करते हैं तो वो तो ज़रा एक दो सेकंड भी लेगी, तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव ऑपरेशन है वो। तो सपोज कर लें कोई इनपुट इवेंट आता है और हमारे 16 मिली सेकंड से ज़्यादा टाइम लेगा यहाँ पे, तो इस लाइन के ऊपर मेन थ्रेड ने तो चूंकि यूआई को रीड्रॉ करना था, लेकिन इनपुट इवेंट ने ज़्यादा टाइम ले लिया, तो यहाँ पे मेन थ्रेड यूआई को ड्रा नहीं कर पाया। तो यहाँ पे हमारे पास एक चीज़ होगी जिसको हम कहते हैं ड्रॉप्ड फ्रेम, यानी कि 16 मिली सेकंड के बाद एक जो फ्रेम री फ्रेम रिक्रिएट होना था, रीड्रॉ करना था हमारे पास मेन थ्रेड ने, वो वो नहीं कर पाया। तो जो हमारी एप्लीकेशन है वो फ्लिकर करेगी। एक दो तीन जब फ्रेम्स ड्रॉप होंगे तो हमारी एप्लीकेशन फ्लिकर करेगी, ज़्यादा जब फ्रेम्स ड्रॉप होंगे मेन थ्रेड स्टक हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा, तो हमारी एप्लीकेशन क्रैश हो जाएगी। तो इसलिए हम ये करते हैं कि जो मेन थ्रेड होता है इसको हम फ्री रखते हैं कि सिर्फ यूज़र इंटरफेस के रिलेटेड जो काम है वो उसके ऊपर किया जाए, बाकी जितना भी आ, काम होता है, कोई लेम वर्क है, लॉन्ग रनिंग ऑपरेशन है, कुछ भी है, वो बैकग्राउंड थ्रेड के ऊपर होता है। तो चूंकि जैसा मैंने पीछे आपको बताया कि modern Android devices multiple threads को at the same time execute कर सकती हैं, वो इतनी पावरफुल है, मल्टीपल कोर्स होते हैं, तो इसलिए मल्टीपल थ्रेड्स को यूज़ करना एंड्रॉयड के ऊपर बहुत ज़रूरी होता है। तो इसलिए अब बाय डिफ़ॉल्ट ही ये है कि जो डेटाबेस ऑपरेशन है लाइक एसक्यूलाइट या रूम लाइब्रेरी को यूज़ करते हुए डेटाबेस में से वैल्यूज़ या कोई भी डेटाबेस ऑपरेशन करना, वो आपको मेन थ्रेड के ऊपर अलाउ नहीं है, आपको बैकग्राउंड थ्रेड यूज़ करना पड़ता है। नेटवर्क ऑपरेशन जो है वो मेन थ्रेड के ऊपर अलाउ नहीं है, क्योंकि ये जो है ना ये लॉन्ग रनिंग ऑपरेशन हैं। सिस्टम अगर सपोज करें अगर मेन थ्रेड इंटरनेट से इमेज डाउनलोड कर रहा है तो वो इस दौरान यूआई को तो नहीं मैनेज कर सकता या अपडेट कर सकता, तो इसलिए ये वाले जो लॉन्ग रनिंग ऑपरेशन है जो मेन थ्रेड के ऊपर अलाउ नहीं है, आपको बैकग्राउंड थ्रेड्स इनके लिए यूज़ करने पड़ते हैं। तो इस वजह से हमें एंड्रॉयड के ऊपर जो एसिंक्रोनस या कंकरेंट प्रोग्रामिंग है उसकी ज़रूरत पड़ती है। अब देख लेते हैं कि नॉर्मली ये काम हम पहले किस तरीके से करते थे। एसिंक टास्क लोडर और काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट आर्किटेक्चर्स हैं इसके लिए कि हमारे पास मेन थ्रेड फ्री होगा यूज़र इंटरफेस रिलेटेड टास्क के लिए। फिर हम ये करेंगे अगर इमेज डाउनलोड करनी है या कोई भी हमने काम करना है तो बैकग्राउंड थ्रेड लॉन्च करेंगे। फॉर एग्जांपल इमेज डाउनलोड करने के लिए डेटाबेस ऑपरेशन के लिए थ्रेड टू आ जाएगा, एक और थ्रेड होगा जो कोई फाइल अपलोड करेगा, एक और थ्रेड होगा जो कोई बिग लिस्ट जो है उसको सॉर्ट करेगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है जिस वजह से coroutines को हमने सीखना है यूज़ करना है, वो ये है कि जो थ्रेड्स हैं वो They are very expensive, threads are very expensive, इसलिए मैंने इसको बोल्ड और बड़े से ब्लॉक में लिखा है। और एक्सपेंसिव से क्या मुराद है कि जो थ्रेड क्रिएट करना, नेटिव थ्रेड मुराद ये है कि मेमोरी के अंदर, सीपीयू के अंदर, रजिस्टर्स के अंदर एक थ्रेड क्रिएट करना परफॉर्मेंस वाइज बहुत एक्सपेंसिव ऑपरेशन है। मे बी आपको इसका पता हो या ना पता हो, अगर आपने ऑपरेटिंग सिस्टम थोड़ा सा पढ़ा होगा तो आपको इसका आइडिया होगा कि जो नेटिव थ्रेड होता है उसके परफॉर्मेंस वाइज वो बहुत एक्सपेंसिव होता है। फिर हमारे पास नेक्स्ट ये है कि जो कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग है वो बहुत एक्सपेंसिव ऑपरेशन है। अब मैं इसकी बहुत ज़्यादा डिटेल में तो नहीं जाऊंगा, लेकिन सिंपल आपको बता देता हूँ कि कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग से मुराद ये है कि जो करंटली रनिंग थ्रेड है उसको चेंज करना। फॉर एग्जांपल पीछे मैंने आपको बताया ना कि यहाँ पे हमारे पास चार थ्रेड्स हैं, तो सीपीयू तो चूंकि चलें सपोज कर लें एक टाइम के ऊपर वो दो थ्रेड्स एग्जीक्यूट करता है या चार एग्जीक्यूट करता है, depends upon the CPU cores. Physical threads जो हैं वो थोड़े ही होते हैं, बाकी लॉजिकल थ्रेड सीपीयू जो है वो एग्जीक्यूट करता है और फिर वो एक टाइम स्लाइस ऑपरेटिंग सिस्टम की ज़ुबान में हम इसको कहते हैं, वो हर एक थ्रेड को थोड़ा थोड़ा टाइम स्लाइस देता है, लाइक 100 सेकंड, 100 मिली सेकंड या 200 मिली सेकंड सपोज कर लें। तो अब थ्रेड वन को वो थोड़ा टाइम देगा, फिर उसके बाद उसने दोबारा थ्रेड टू को एग्जीक्यूट करना है, तो जो करंटली रनिंग थ्रेड है वो चेंज होगा, तो इसको हम कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग कहते हैं और ये बहुत एक्सपेंसिव ऑपरेशन होता है। इसलिए हम ये कहते हैं कि परफॉर्मेंस वाइज जो थ्रेड्स हैं वो बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। और जेवीएम के ऊपर एक थ्रेड एक एमबी लेता है, और अगर आपको मेमोरी मैनेजमेंट का थोड़ा आइडिया हो तो एक एमबी बहुत कॉस्टली है। अगर एक थ्रेड एक एमबी ले तो परफॉर्मेंस वाइज या मेमोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत कॉस्टली है। और आपको ये भी पता होगा कि जब हम थ्रेड्स को यूज़ करते हैं तो इसके साथ साथ मेमोरी मैनेजमेंट होगी और थ्रेडिंग होगी, ये भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। इसलिए हमारे पास coroutines comes to rescue, यहाँ पे coroutines आती हैं और हमें रेस्क्यू करती हैं कि जो होल मल्टी थ्रेडिंग और थ्रेड्स को नेटिव नेटिव थ्रेड्स को यूज़ करने का जो प्रोसेस है बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। तो मैं अब इससे पहले कि मज़ीद हम देखें, मैं आपको सिंपल बता देता हूँ, हम करें, कर, करेंगे ये कि मेन थ्रेड तो फ्री रहेगा अगेन यूआई के लिए, एक बैकग्राउंड थ्रेड हम लॉन्च करेंगे क्योंकि एक थ्रेड तो इतना एक्सपेंसिव नहीं है, और उसके अंदर फिर हम डिफरेंट टास्क के लिए, जिसके लिए पहले हम बैकग्राउंड थ्रेड्स क्रिएट करते थे, अब हम coroutines क्रिएट करेंगे। Coroutine वन इमेज डाउनलोड करेगी, डेटाबेस ऑपरेशन के लिए coroutine होगी, फाइल अपलोड करने के लिए coroutine होगी, फाइल को बिग लिस्ट को सॉर्ट करना है coroutine होगी। तो इसलिए हम coroutines को यूज़ करते हैं एंड्रॉयड के ऊपर भी और जनरली भी, ताकि जो नेटिव थ्रेड्स हैं उनसे हम बच जाएं, उनकी मैनेजमेंट और बाकी जो हमारे पास इस तरह की टेक्निकल चीज़ें उससे हम बच जाएं और coroutine हमें जो है वो ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करती हैं। तो अब हम इसकी थोड़ी सी प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं कि जो थ्रेड्स होते हैं ना वो ऑपरेटिंग सिस्टम उनको मैनेज करता है, इसलिए वो परफॉर्मेंस वाइज बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं। लेकिन जो coroutines होती हैं ना उनको प्रोग्रामर या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज मैनेज कर रही होती है, ऑपरेटिंग सिस्टम को उससे कोई कंसर्न नहीं होता। आप जब kotlin या जावा के अंदर एक थ्रेड क्रिएट करते हैं ना, थ्रेड तो आप ही क्रिएट करते हैं, लेकिन बाद में फिर ऑपरेटिंग सिस्टम ने एक्चुअली उसको क्रिएट करना होता है, फिर उसको स्केड्यूल करना, कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग करना, वो ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर होता है, कब उसको वो रन करेगा नहीं करेगा, कितना टाइम उसको देगा। लेकिन जब coroutines की बात आती है तो वो प्रोग्रा-, प्रोग्रामर या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज उसको मैनेज करती है, यानी कि अपर लेवल कंस्ट्रक्ट है, आप सिस्टम लेवल के ऊपर नहीं जाते तो परफॉर्मेंस वाइज वो बहुत लाइट है। और इसके साथ ये है कि ग्रीन थ्रेड्स या फाइबर्स या लाइट वेट थ्रेड्स, ये बेसिकली वो नेम्स हैं जो coroutines या coroutine के तरह के जो कॉन्स्ट्रक्ट्स हैं डिफरेंट लैंग्वेजेस के अंदर ये डिफरेंट नेम्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है coroutines are light weight threads, और ये लाइन इतनी इंपॉर्टेंट है coroutines के हवाले से कि अगर आप इंटरनेट के ऊपर कहीं पे भी coroutines को सर्च करेंगे या कहीं पे भी आप इनकी इसके ऊपर देखेंगे coroutines के ऊपर, तो तकरीबन हर जगह के ऊपर आपको ये लाइन एज अ डेफिनेशन या एज अ कंक्लूजन मिलेगी कि coroutines are light weight threads. तो इसको भी हम एक प्रैक्टिकल एग्जांपल के थ्रू भी देख लेते हैं कि क्या ये लाइट वेट होती है या नहीं। लेकिन उससे पहले एक चीज़ बता दूं कि coroutine और थ्रेड्स ये दोनों सेम चीज़ें नहीं हैं। coroutine और थ्रेड्स दोनों डिफरेंट हैं। मैं थोड़ा सा इस वीडियो में भी एक्सप्लेन करूंगा, बाकी मैं इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जहाँ पर मैं डिटेल में आपको समझाऊंगा कि coroutine और थ्रेड में क्या फ़र्क है। लेकिन still coroutines as a thread behave करती हैं हमारे पास, और वही काम जो थ्रेड करते हैं वही काम हमारे पास coroutines करती हैं, लेकिन वो बहुत लाइट वेट होती हैं। तो अब इससे क्या मुराद है, इसको प्रैक्टिकली एक एग्जांपल के थ्रू देख लेते हैं। तो मैं अगेन आऊँगा इंटेलिजे आइडिया के ऊपर। तो अब हम ये करेंगे कि हम एक लाख वन हंड्रेड के थ्रेड्स क्रिएट करेंगे और वन हंड्रेड के coroutines क्रिएट करेंगे और देखेंगे कि दोनों अपनी एग्जीक्यूशन के लिए कितना टाइम लेती हैं। तो मैं यहाँ पे एक न्यू जो kotlin फाइल है वो क्रिएट कर लूँगा और इसको कह दूँगा लाइट वेट coroutines. तो ये भी मेरे पास जो है वो एक फ़ाइल होगी। तो यहाँ पे जो है वो मेन फंक्शन आ जाएगा। अब ये है कि मेन फंक्शन से नीचे मैं एक फंक्शन क्रिएट कर लूँगा, इसको कह दूँगा क्रिएट वन हंड्रेड के थ्रेड्स, यानी कि एक लाख हमने थ्रेड्स जो हैं वो क्रिएट करने हैं और एक लाख की coroutines हम जो है वो क्रिएट करेंगे। तो पहले थ्रेड्स को क्रिएट करके देख लेते हैं। मैं रिपीट ब्लॉक को यूज़ करूँगा और इसके अंदर वैल्यू दे दूँगा वन हंड्रेड के की। तो इसके अंदर इस रिपीट ब्लॉक को आप ये समझ सकते हैं, I am sure आपको पता होगा कि फॉर लूप है, जितना भी कोड हम इसके अंदर देंगे वो ये नंबर ऑफ टाइम्स जो हमने यहाँ पे दिया हुआ है जो कि एक लाख है वो रिपीट होगा। तो मैं थ्रेड एक क्रिएट करूँगा, हर थ्रेड के केस के अंदर एक सेकंड के लिए हमारा थ्रेड जो है वो ब्लॉक होगा, थ्रेड डॉट स्लीप को यूज़ करेंगे। उसके बाद हमारा हर जो थ्रेड है वो प्रिंट स्टेटमेंट को यूज़ करते हुए कंसोल के ऊपर एक डॉट जो है वो प्रिंट करेगा। और अब हमने ये करना है कि हमने इस जो ब्लॉक ऑफ कोड है इसकी एग्जीक्यूशन का टाइम मेजर करना है कि इसने कितना टाइम लिया है एग्जीक्यूट होने में। तो kotlin के अंदर वो टाइम मेजर करना बहुत ज़्यादा आसान है, हमें एक बिल्ट इन मेथड मिलता है मेजर टाइम मिलीज का। तो अब यहाँ पे जो भी हम ये वाला ब्लॉक ऑफ कोड है ये इसको कट करके यहाँ पे पास करेंगे तो वो जितना भी इस ब्लॉक को एग्जीक्यूट करने में टाइम होगा वो मिली सेकंड्स के अंदर यहाँ पे इस वेरिएबल के अंदर हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं फिर प्रिंट लाइन को यूज़ कर लूँगा और हम जो टाइम है वो देख लेंगे। तो अब चूँकि टाइम हमारे पास जो है वो मिली सेकंड्स के अंदर है तो मैं इसको डिवाइड कर दूंगा वन थाउजेंड से ताकि आपको जो है वो सेकंड्स के अंदर आउटपुट अब नज़र आए। तो पहले हम जो है वन हंड्रेड के थ्रेड्स क्रिएट करके देख लेते हैं और फिर फिर देखेंगे कि वन हंड्रेड के coroutines जो कि एग्जैक्ट हंड्रेड परसेंट यही काम करेंगी वो कितना टाइम लेंगी। तो क्रिएट वन हंड्रेड के थ्रेड्स को मैं जो है वो कॉल करूँगा। इससे पहले कि मैं इस मेन फंक्शन को रन करूँ एक चीज़ बता देता हूँ कि अब मेरी मशीन के मुताबिक जो टाइम आएगा वो लाजमी नहीं कि आपकी मशीन पे वो टाइम आए, क्योंकि यहाँ पे जो वन हंड्रेड के थ्रेड्स क्रिएट होंगे वो मेरी इस मशीन के सीपीयू के इसके स्पेसिफिकेशन के हिसाब से क्रिएट होंगे। आपकी मशीन में भी मेरी मशीन से पावरफुल हो या कम पावरफुल हो तो वो टाइम ज़्यादा या कम हो सकता है। तो रन करते हैं अपने मेन फंक्शन को।
तो हमारे जो थ्रेड्स हैं वो क्रिएट होना शुरू हो गए हैं और जो डार्ट्स हैं वो भी प्रिंट होना शुरू हो गए हैं। और अब आप अगर आप यहाँ पे जाएंगे ना ऊपर सी पी यू यूजेज के ऊपर, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि जो बाकी एप्लीकेशन है वो थोड़ा सी पी यू ले रही हैं, लेकिन जो इंटेलिजे आइडिया उसका यूजेज बहुत ज़्यादा है। और मेमोरी के अंदर भी जो वो आपको जो इंटेलिजे आइडिया वो देख सकते हैं, क्योंकि ये इंटेलिजे आइडिया ही बेसिकली ऑपरेटिंग सिस्टम को कह रहा है कि थ्रेड्स क्रिएट किए जाएँ, तो इसलिए यहाँ पे जो प्रोसेस हैं उसके उसके अंदर जो इंटेलिजे आइडिया वो बहुत ज़्यादा सी पी यू को यूज़ कर रहा है। तो हमारी जो एग्जीक्यूशन है वो कंप्लीट हो चुकी हुई है। मुकम्मल तो बिल्ड जो है वो 56 सेकंड के अंदर कंप्लीट हुई है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी इस मशीन को एक लाख थ्रेड्स क्रिएट करने के लिए और ये वाला जो दो लाइन है इनको एग्जीक्यूट करने के लिए 47 सेकंड जो है वो टाइम लगा। तो अगर मैं यहाँ पे ये जो डार्ट्स हैं इनको यहाँ पे इस तरह कॉपी कर लूँ, तो बल्कि ये सारा जो है वो मैं एक ही दफ़ा सेलेक्ट कर लेता हूँ अगर ये, तो इसको कॉपी कर लें और इन, मैं वीएल स्टूडियो कोड के ऊपर जाऊँगा और यहाँ पे ब्लैंक आप देख सकते हैं मेरे पास बिल्कुल ब्लैंक डॉक्यूमेंट है। यहाँ पे अगर पेस्ट करता हूँ आप इसको जो है वो यहाँ से डिलीट कर दें इस तरह। तो अगर आप कमांड ए या कंट्रोल ए से सारे करेक्टर सेलेक्ट करेंगे ना डार्ट्स को, तो आप देखेंगे यहाँ पे 100 के जो यानी कि एक लाख करेक्टर जो हैं वो सिलेक्टेड हैं, यानी कि एक्चुअल में एक लाख जो थ्रेड्स हैं वो हमारे पास क्रिएट किए गए हैं। तो हमने देखा कि एक लाख थ्रेड्स को क्रिएट करने में मेरी मशीन को 47 सेकंड जो है वो टाइम रिक्वायर्ड था। अब देख लेते हैं कि यही काम अगर हम 100 के coroutines को यूज़ करते हुए करें तो कितना टाइम लगेगा। तो इसी हम फंक्शन को कॉपी कर लेंगे, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, तो मैं इसको कह दूँगा क्रिएटिंग 100 के coroutines. और अब यहाँ पे चूँकि हमने coroutines को जो है वो क्रिएट करना है, तो यहाँ पे मैं रन ब्लॉकिंग को यूज़ करूँगा और यहाँ पे बाकी तो सेम ही रहेगा, थ्रेड की जगह के ऊपर लॉन्च आ जाएगा और थ्रेड डॉट स्लीप की जगह के ऊपर डिले का जो फंक्शन है वो आ जाएगा। अब अगेन रन ब्लॉकिंग क्या है, ये लॉन्च, ये डिले, सस्पेंशन पॉइंट वगैरह क्या है, तो ये मैं नेक्स्ट वीडियोस के अंदर वन बाय वन आपको बताऊंगा। लेकिन सिर्फ अभी हमने ये देखना है कि अगर हम एक लाख coroutines को यूज़ करते हुए यही काम करेंगे तो कितना टाइम लगेगा। तो मैं अब क्रिएट 100 के coroutines को कॉल करूँगा और इस जो कोड है इसको रन करता हूँ। तो देख लेते हैं कि अब ये मेरी मशीन के ऊपर कितना टाइम जो है वो coroutines लेंगी। तो आपने देखा मेरी जो एग्जीक्यूशन है वो कंप्लीट हो चुकी हुई है और सिर्फ तीन सेकंड के अंदर एक लाख coroutines क्रिएट की गई हैं और उन्होंने हंड्रेड परसेंट वही काम किया है जो हमारे पास जो एक लाख थ्रेड्स हैं उन्होंने किया है। तो अगेन अगर हम यहाँ यहाँ पे नीचे अगर हम जाएंगे तो मैं ये जितने भी डार्ट्स हैं इनको दोबारा अगर मैं सेलेक्ट कर लूँ तो इनको कॉपी कर लेता हूँ और अगेन विजुअल स्टूडियो कोड के ऊपर आऊँ और बाकी अगेन आप देख सकते हैं मैंने डिलीट कर दिए करेक्टर्स। तो दोबारा अगर पेस्ट करूँ तो सेलेक्ट ऑल करूँ तो आपने देखा 100 के जो करेक्टर्स हैं वो सिलेक्टेड हैं। तो आपने देखा कितना ज़्यादा परफॉर्मेंस का डिफरेंस है, ये कितनी ज़्यादा लाइट वेट है coroutines as compare to threads, कि जो काम थ्रेड्स ने मेरे इस कंप्यूटर के अंदर 47 सेकंड्स के अंदर किया है वही हंड्रेड परसेंट वही काम मेरे पास coroutines ने तीन सेकंड्स के अंदर किया। तो आपने देखा कितना बहुत ज़्यादा ये डिफरेंस है अगर हम programming के हवाले से या कंप्यूटेशन के हवाले से बात करें तो। इसलिए हम coroutines को लाइट वेट थ्रेड्स कहते हैं। ऑल्दो अगेन ये coroutine एक्चुअली थ्रेड्स नहीं होते, लेकिन ये कि थ्रेड्स की तरह ही ये काम करती हैं। और आपने देखा हंड्रेड परसेंट वही काम जो हमने coroutine से लिया है, थ्रेड से लिया है, वही काम coroutine से हमने लिया है और कितनी जल्दी वो काम हो गया। तो इसलिए ये स्टेटमेंट है कि coroutines are light weight threads. अब नेक्स्ट थोड़ी सी प्रॉपर्टीज़ हैं coroutines की कि दे रन कंकरेंटली। हमने पीछे भी देख लिया कि ये कंकरेंटली रन होती हैं। अगर आप दो coroutines को, चार coroutines को लॉन्च करेंगे तो वो कंकरेंटली रन होंगी। फिर हमारे पास ये है कि ये एक दूसरे के लिए वेट कर सकती हैं, कम्युनिकेट कर सकती हैं एक दूसरे के साथ, पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप ये फॉर्म कर सकती हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो कि अनलाइकली हम थ्रेड्स के अंदर नहीं कर सकते। इसकी रीज़न ये है कि सपोज करें आपकी एक पेरेंट coroutine है और उसके अंदर आपने दस coroutine लॉन्च की हैं जो कि उसकी चाइल्ड हैं। तो अगर आप ये चाहते हैं ना कि पेरेंट अगर कैंसिल हो जाए तो ऑटोमेटिकली चाइल्ड कैंसिल हो जाए, तो ये बहुत ईजीली और बहुत आसानी से आप कर सकते हैं coroutines के अंदर। तो ये सारा काम करने के लिए coroutine की kotlin coroutine की तरफ से हमें एक जो फंक्शनैलिटी मिलती है जिसको हम कहते हैं स्ट्रक्चर्ड कंकरेंसी, ये हमें kotlin coroutines प्रोवाइड करती हैं। तो जो जनरल coroutines हैं वो तो काफ़ी पुराना कॉन्सेप्ट है programming के अंदर, लेकिन जो स्ट्रक्चर्ड कंकरेंसी है ये आप कह सकते हैं कि kotlin मेन kotlin की तरफ से ये हमें प्रोवाइड किया जाता है। ये बहुत पावरफुल फीचर है जिसमें हम हमारी जो कंकरेंसी होती है वो स्ट्रक्चर्ड होती है, जो कि हम नेक्स्ट वीडियोस के अंदर डिटेल में इसको देखेंगे। तो नेक्स्ट मैंने इसको इस लाइन को बोल्ड किया हुआ है कि जो coroutines हैं वो बहुत ईजीली जो अपना करंटली जिस थ्रेड के ऊपर वो रन हो रही होती हैं उसको चेंज कर सकती हैं। तो यहाँ पे आपको coroutine और थ्रेड का थोड़ा सा मैं डिफरेंस बता देता हूँ कि जो coroutines होती हैं ना वो एक्चुअली थ्रेड के अंदर रन हो रही होती हैं। आप एक थ्रेड के ऊपर जितनी मर्जी coroutines को रन कर सकते हैं। और coroutines चूँकि मैंने पीछे भी आपको बताया कि वो अपनी एग्जीक्यूशन को पॉज कर सकती हैं और दोबारा रिज्यूम कर सकती हैं क्योंकि वो कोऑपरेटिव रूटीन्स या coroutines हैं। तो इट इज़ पॉसिबल कि जब आप coroutine को पॉज करें तो वो थ्रेड वन के ऊपर हो और जब आप उसको रिज्यूम करें तो वो थ्रेड टू के ऊपर रिज्यूम हो, या आधी उसकी एग्जीक्यूशन आप एक थ्रेड के ऊपर करें, आधी एग्जीक्यूशन दूसरे थ्रेड के ऊपर करें। ये बहुत आसानी से हो जाता है। इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में भी एक प्रैक्टिकली भी आपको बताऊंगा एंड्रॉयड के ऊपर कि कैसे हम ये कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ है कि जब हमारी coroutine जो है वो सस्पेंड होती है, पॉज होती है, तो वो थ्रेड को ब्लॉक नहीं करती। ये मेजर डिफरेंस है coroutine और थ्रेड्स के अंदर कि अगर आप यहाँ पे कहीं पे भी यूज़ करेंगे ना थ्रेड डॉट स्लीप, तो वो जो कंप्लीट थ्रेड है वो ब्लॉक हो जाएगा उतने टाइम के लिए। लेकिन अगर आप coroutine को यूज़ करेंगे ना, coroutine को, coroutine की जो एग्जीक्यूशन है उसको पास करने के लिए हम थ्रेड डॉट स्लीप की बजाय जो डिले का जो फंक्शन है इसको यूज़ करते हैं। तो ये जो डिले का फंक्शन है जो हमने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है, ये उस करंटली रनिंग coroutine को तो स्टॉप करता है या पास करता है, लेकिन उस थ्रेड को फ्री रखता है, उस दौरान थ्रेड कोई और काम कर लेता है, जो कि हमने पीछे एग्जाम्पल के अंदर देखा था जब हमने coroutine और routine का डिफरेंस देखा है, और आगे आने वाले वीडियोस के अंदर भी ये मजीद आपको क्लियर हो जाएगा। तो coroutine kotlin coroutines की वजह से जो एसिंक्रोनस कोड होता है वो हमें इसी तरह नजर आता है कि वो सिंक्रोनसली लिखा गया, यानी कि वो जिस तरह हमारा सिक्वेंशियल कोड होता है हमें यही नजर आता है कि हमारा कोड सिक्वेंशियल है, लेकिन एक्चुअली वो एसिंक्रोनस होता है, वो कंकरेंटली रन हो रहा होता है। अगेन ये लाइन भी आपको नेक्स्ट वीडियोस के अंदर ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। नेक्स्ट है कि जो coroutine है they save us from call back hell. तो कॉल बैक हेल से ये बताता है कि नॉर्मल अगर एंड्रॉयड की बात की जाए तो इसके अंदर हम जो है वो यूज़ करते हैं डिफरेंट कॉल बैक्स को एसिंक्रोनस प्रोग्रामिंग के लिए और एक्स जावा को हम यूज़ करते हैं। तो coroutines को यूज़ करते हुए हमें कॉल बैक्स इस तरह की जो जितने भी बाकी आर्किटेक्चर है उनको यूज़ नहीं करना पड़ता। तो मैं नेक्स्ट एक दो वीडियोस के बाद एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जहाँ पे मैं कंपैरिजन करूँगा रेट्रोफिट के जो यहाँ कॉल बैक हेल्थ है उसका और जो हमारे पास आर एक्स जावा है और kotlin coroutines के तीनों का हम जो प्रो कॉन्स को देखेंगे, वहाँ पे भी ये लाइन आपको मजीद समझ आ जाएगी। तो इसलिए जो kotlin coroutines हैं वो एंड्रॉयड के ऊपर रिकमेंडेड है एसिंक्रोनस या कंकरेंट प्रोग्रामिंग के लिए, और जो मेजर एंड्रॉयड लाइब्रेरीज हैं लाइक रूम हो गई, रेट्रोफिट हो गई, बाकी भी कुछ लाइब्रेरीज, वो बिल्ट इन उनके अंदर आप सपोर्ट, उनकी जो लेटेस्ट वर्जन है उनके अंदर बिल्ट इन सपोर्ट है kotlin coroutines के लिए, और अब कंकरेंसी के लिए एंड्रॉयड के ऊपर आपको kotlin coroutines ही यूज़ करनी चाहिए। तो अब नेक्स्ट हमारे पास अगेन मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है जो मैंने पीछे भी आपको बताया था कि हम देखेंगे कि जो coroutines होती हैं वो थ्रेड्स नहीं होते, और ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने बहुत गौर से इसको समझना है। जो coroutine होती है वो एक थ्रेड के अंदर रन हो रही होती है, और आप एक थ्रेड के अंदर बहुत सारी coroutines को रन कर सकते हैं। इवन आप एक कोर एक थ्रेड के अंदर एक मिलियन coroutines को चाहें तो उसको रन कर सकते हैं एक सिंगल थ्रेड के अंदर। तो इसको भी प्रैक्टिकली देख लेते हैं। अगेन मैं आऊँगा इंटेलिजे आइडिया के ऊपर और यहाँ पे आ, मैं जो है वो एक न्यू फाइल जो है वो ओपन कर लूँगा, क्रिएट कर लूँगा, सॉरी इसको कह दूँगा लॉन्चिंग वन वन मिलियन coroutines। तो इसके अंदर भी पहले मेरे पास मेन फंक्शन आएगा इस तरीके से, और यहाँ पे जो है वो हम coroutines को लॉन्च करेंगे। तो चूँकि हमने इसके अंदर coroutines को लॉन्च करना है तो यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा रन ब्लॉकिंग, और अब यहाँ पे मैं अगेन रिपीट ब्लॉक को यूज़ करूँगा और यहाँ पे अब मेरे पास आएगा वन मिलियन, यानी कि वन मिलियन जो coroutines है वो हमने लॉन्च करनी है। और अगर आप यहाँ पे प्रिंट लाइन को यूज़ करेंगे ना तो thread dot current thread dot name करेंगे तो आपको जो मेन फंक्शन है वो भी आपका नज़र आएगा। सेम चीज़ अगर आप यही कोड रन करेंगे ना एंड्रॉयड के ऊपर तो जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन का मेन थ्रेड है उसके ऊपर भी आप एक मिलियन जो coroutines है वो क्रिएट कर सकते हैं किसी एक सिंगल थ्रेड के अंदर। तो यहाँ पे हमारा एक ही थ्रेड है, थ्रेड एक ही रहेगा, उसके अंदर हमारे पास वन मिलियन जो coroutines हैं वो लॉन्च की जाएंगी। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर लूँगा लॉन्च को। तो हमारी हर एक coroutine जो है वो उसके अंदर मैं डिले को यूज़ करूँगा, तीन सेकंड का डिले होगा। उसके बाद अगेन हम जो सिर्फ प्रिंट को यूज़ करेंगे और एक जो डाटा उसको कंसोल के ऊपर प्रिंट करेंगे। तो अब अगर मैं अगेन रन करता हूँ मेन फंक्शन को तो आप देखेंगे कि जो वन मिलियन coroutines है वो क्रिएट होंगी और जो कंसोल है उसके ऊपर वन मिलियन डाट्स हैं जो वो प्रिंट किए जाएंगे। हमारी एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक मिलियन जो डाट्स हैं वो प्रिंट हो चुके हुए हैं। अगेन अगर आप यहाँ पे इन, इन सारे डाट्स को हम सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको मैं अगर कॉपी कर लेता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो थ्रेड नेम मेन है वो भी आपको नज़र आ रहा है। और ये जो आपको आगे नज़र आ रहा है ना एट coroutine नंबर वन, ये इसलिए कि हमने रन ब्लॉकिंग को यूज़ किया हुआ है, इसलिए जो थ्रेड नेम है वो बेसिकली हमारे पास मेन ही और आगे इसकी इन्फॉर्मेशन आ रही है। तो अगेन अगर मैं विजुअल स्टूडियो कोड के ऊपर जाता हूँ और बाकी जो पहले वाले हमारे पास डाट्स इसको रिमूव करता हूँ, तो अगर मैं पेस्ट करूँगा तो अब अगर आप कमांड या कंट्रोल ए को सिलेक्ट करेंगे तो आपको वन मिलियन जो करैक्टर्स हैं वो सिलेक्टेड नज़र आएंगे।
तो आपने देखा कि हम एक सिंगल थ्रेड के ऊपर जो है वो एक मिलियन coroutines भी रन कर सकते हैं। और अगर आप यही काम करेंगे ना, थ्रेड लॉन्च करने की कोशिश करेंगे, सिर्फ आप लोगों को बताने के लिए रन ब्लॉकिंग को अगर मैं रिमूव करूं और यहाँ पे जो है वो थ्रेड को यूज़ कर लूँ और यहाँ पे डिले की बजाय थ्रेड डॉट स्लीप, तो थोड़े से थ्रेड क्रिएट होंगे, फिर हमें जो है आउट ऑफ मेमोरी एक्सेप्शन मिल जाएगी, क्योंकि हमारे पास जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो हमें अलाउ भी नहीं करेगा कि हम इससे ज़्यादा जो थ्रेड्स हैं वो क्रिएट कर पाएँ। तो आपने देखा एक्सेप्शन आ चुकी हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास कुछ थ्रेड्स मेरे क्रिएट हुए हैं, ये नहीं कि बिल्कुल क्रिएट ही नहीं हुए, लेकिन उसके बाद जो है वो हमारे पास आउट ऑफ मेमोरी एक्सेप्शन आ चुकी हुई है। और यहाँ आपने देखा आउट ऑफ मेमोरी एरर, तो यहाँ पे भी आपको नजर आ रहा है unable to create native threads, possibly out of memory और प्रोसेस रिसोर्सेज लिमिटेड लिमिट्स रीच, यानी कि अब ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे इस प्रोग्राम को अलाउ ही नहीं कर रहा कि वो इससे ज़्यादा जो नंबर ऑफ थ्रेड्स हैं वो क्रिएट करें, क्योंकि आउट ऑफ मेमोरी एक्सेप्शन हमें मिल चुकी है, हम इससे ज़्यादा थ्रेड्स क्रिएट नहीं कर सकते। तो मैं कपल ऑफ अंडूज करता हूँ ताकि ओरिजिनल कोड के ऊपर चला जाऊँ और आपको Github के ऊपर जो कोड है वो मिल जाए। तो ये था कि जो coroutines होती हैं वो एक्चुअली एक थ्रेड के अंदर रन हो रही होती हैं, लेकिन नॉर्मली तो ये होता है कि हमारे पास जो थ्रेड होता है अगर हम उसके ऊपर कोई भी का, काम करते हैं तो वो थ्रेड ब्लॉक हो जाता है, वो थ्रेड फ्री नहीं होता कोई और काम करने के लिए। लेकिन coroutines आपस में कोऑपरेट करती हैं, अगर एक coroutine वक्ती तौर पर पास है तो वो दूसरे को दूसरी coroutine को बोलेगी कि मैं पास हूँ, आप अपनी एग्जीक्यूशन रिज्यूम कर लो। अगर वो पास हुई है तो तीसरी coroutine अपनी एग्जीक्यूशन रिज्यूम कर लेगी। इस दौरान जो फर्स्ट है वो अपनी एग्जीक्यूशन थोड़ी देर बाद रिज्यूम कर लेगी। तो इस कोऑपरेटिव बिहेवियर की वजह से जो थ्रेड्स हैं वो एक थ्रेड के अंदर ही हम एक मिलियन coroutines को रन कर सकते हैं, जो भी हमने एग्जाम्पल के तौर के ऊपर देखा है। तो इसलिए ये है कि जो coroutines है वो बहुत लाइट वेट हैं, दे आर ऑलमोस्ट फ्री। और जो coroutines हैं वो एक coroutine जो है ना वो बहुत थोड़ी मेमोरी लेती है, यानी कि एक coroutine तकरीबन फ्यू बाइट्स लेती है, जबकि एक थ्रेड जेवीएम के ऊपर जो है वो वन एम बी लेता है, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो आपको यहाँ से भी अंदाज़ा हो सकता है कि वन एम बी कहाँ पे और फ्यू बाइट्स कहाँ पे। और ये इसलिए कि जब हम वन मिलियन coroutines को एग्जीक्यूट करते हैं या क्रिएट करते हैं तो ऑपरेटिंग सिस्टम को वन मिलियन थ्रेड्स क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो एक ही थ्रेड क्रिएट करेगा, या अगर हम उसको स्पेसिफाई करेंगे कि आप दो चार दस पंद्रह जितने भी थ्रेड हैं आप सिर्फ इन्हीं थ्रेड्स के अंदर ये सारी coroutines रन करो, तो वो सिर्फ लिमिटेड थ्रेड क्रिएट करेगा और उन्हीं थ्रेड्स के ऊपर जो coroutines है उनको रन करेगा। तो सिस्टम को वन मिलियन coroutines के लिए वन मिलियन थ्रेड्स क्रिएट नहीं करने पड़ते। तो हमने एग्जाम्पल में देखा कि सिर्फ एक थ्रेड के ऊपर सिस्टम वन मिलियन coroutines को क्रिएट भी करता है और जो उसकी स्टेटमेंट्स होती हैं, जो भी उसकी एग्जीक्यूशन है उसको रन भी करता है। तो इसलिए जो coroutines होती हैं वो जो थ्रेड यूजेज होता है उसको बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ करती हैं और जो एग्जीक्यूशन होती है उसको फास्ट और एफिशिएंट बनाती हैं। तो अब हम ये है कि नेक्स्ट आपको थ्रेड्स के बारे में ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं, एंड्रॉयड के ऊपर आपको कंकरेंसी के लिए जो coroutines है उनको यूज़ करना चाहिए। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक पर्सनल नोट लिखा हुआ है कि जिस जो पर्सनली मैं coroutine को जिस तरीके से आसानी से समझ सकता हूँ, मैं भी आप लोगों के लिए ये हेल्पफुल है, इसलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि मैं पर्सनली ये समझता हूँ कि जो coroutines है ना वो एक अब्स्ट्रैक्शन है थ्रेड्स के ऊपर, या वो एक फ्रेमवर्क है थ्रेड्स को बेटर और एफिशिएंटली इफेक्टिवली मैनेज और यूज़ करने का, जो कि अभी हमने देख लिया कि एक्चुअली इंटरनली थ्रेड ही यूज़ हो रहा है, लेकिन उस एक थ्रेड के ऊपर हम वन मिलियन तक coroutines को क्रिएट कर सकते हैं और पास भी उनको कर सकते हैं और उनकी एग्जीक्यूशन भी कंप्लीट हो जाती है बहुत जल्दी, क्योंकि वो बहुत लाइट वेट हैं, जो हमने पीछे डिटेल में देख ली है। बाकी थ्रेड और coroutine का डिफरेंस हम नेक्स्ट एक वीडियो के अंदर भी देखेंगे। तो अब अगेन वही चीज़ है कि जब हम coroutines को यूज़ करते हैं तो एक बैकग्राउंड थ्रेड होता है, उसके अंदर हर एक डिफरेंट टास्क के लिए डिफरेंट coroutines को हम यूज़ करते हैं। तो सिस्टम को सिर्फ एक ही थ्रेड क्रिएट करना पड़ेगा, जो एक थ्रेड क्रिएट करना तो इतना एक्सपेंसिव नहीं है। अब जहाँ पे हमने चार थ्रेड क्रिएट करने थे, पांच थ्रेड क्रिएट करने थे, वहाँ पे एक थ्रेड है और यहाँ वहाँ पे हमारे पास डिफरेंट coroutines है। तो इसके साथ ही गाइस जो हमारा वीडियो का काम है वो कंप्लीट हो चुका हुआ है, टॉपिक कंप्लीट हो चुका हुआ है। होप सो आपको जो coroutines उनकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग आ चुकी होगी। मैंने प्रैक्टिकल एग्जांपल से भी आपको समझाने की कोशिश की है। पहले हमने देखा कि routine क्या होती है, फिर हमने देखा coroutine क्या होती है और इन दोनों के दरमियान क्या डिफरेंस है। फिर हमने देखा कि kotlin जो coroutines हैं वो क्या हैं और एंड्रॉयड के अंदर हम इनको क्यों यूज़ करते हैं। तो हमने देखा कि एंड्रॉयड के अंदर हमें कंकरेंट प्रोग्रामिंग की क्यों ज़रूरत पड़ती है और उस कंकरेंट प्रोग्रामिंग को जब हम coroutines को यूज़ करते हैं तो हम बहुत आसानी से कंकरेंट प्रोग्रामिंग कर सकते हैं एंड्रॉयड के अंदर या किसी भी दूसरे kotlin या जे वी एम प्लेटफॉर्म के ऊपर। लेकिन हम मेनली एंड्रॉयड की जब यहाँ पे बात कर रहे हैं, क्योंकि एंड्रॉयड के अंदर कंकरेंट प्रोग्रामिंग तो हमारे लिए मस्ट है, क्योंकि मेन थ्रेड तो सिर्फ यूआई को मैनेज करेगा। तो जो coroutines हैं ना वो बहुत ज़्यादा आसान कर देती हैं एसिंक या जो कंकरेंट प्रोग्रामिंग होती है उसका कोड लिखना, रन रन करना, मैनेज करना, सब कुछ। तो इंशाल्लाह बाकी आगे आने वाली वीडियोस के अंदर भी वन बाय वन हम जो प्रैक्टिकल सिनेरियोज को देखेंगे तो मज़ीद आपको coroutines की समझ आएगी। तो इसके साथ ही मैं वीडियो को स्टॉप करता हूँ। होप सो आपको सारी चीज़ों की समझ आ चुकी होगी। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसमें हम ये चीज़ देखेंगे कि इंटरनेट से coroutines को यूज़ करते हुए कैसे हम एक इमेज को डाउनलोड करते हैं और कैसे उसको यूज़र इंटरफेस के ऊपर शो करवाते हैं। और नेक्स्ट वीडियो कोई डिटेल्ड वीडियो नहीं होगी, लेकिन मैंने सिर्फ आपको ये बताना है या ये शो करवाना है कि कितना आसान है काम जो coroutine को जब हम यूज़ करते हैं तो coroutine की वजह से कितना आसान और थोड़े कोड के अंदर हम बहुत पावरफुल और यूज़फुल एंड्रॉयड का जो कोड है वो कर सकते हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो में भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो मैं ना ही एक्सप्लेन करूँगा ना ही आपको समझ आएंगी, लेकिन आपको मेन आइडिया हो जाएगा कि को किस तरह का कोड हम करेंगे या पावर क्या है coroutines की, वो वन बाय वन फिर उसके डिफरेंट पार्ट्स को हम जो है वो नेक्स्ट वीडियोस के अंदर वन बाय वन जो है वो स्टडी करेंगे, डिटेल में देखेंगे। तो इसलिए मेक श्योर कर लें कि आप मेरे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि लेटेस्ट पार्ट्स को मिस ना कर सकें। वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। आप लोगों की तरफ से मेरे लिए बहुत सपोर्ट होगी। I am really sorry काफ़ी टाइम लग गया ये कोर्स तैयार करने में, वीडियो रिलीज़ करने में। I am trying my best कि जितनी जल्दी हो सके जो है वो इन वीडियोस को मैं लॉन्च करूँ या इसको ख़त्म करने की कोशिश करूँ। बहरहाल मिलूंगा आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।